महल परतारना और महल के साथ आए मंत्रियों के अखंड व्रष्टाचार से दुखी होगा कॉंगर जागर शूपरी से मौता देती है मैं कहना चाहता हूं कि मेरे प्रभारी मंत्री शूपरी जिले के आज तक के 500 लोगों के जनप्रदिनियों की बैटक में कहते हैं कि व्रष्टाचार वगवान पर चाहाए जाने वाला परशाद मैंने सदेद जनसेवा को महत दिया है शूपरी मेरी घर मुमी है कॉलरस्ता में रहने वाला हूं जनम मुमी है मैं सरुपर्था मीश्वर को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि दोनों भूमियों पर मज़े सेवा कम होता है पर अर्थमान समय मैं भारतियंता पार्टी से कॉलरस से विधायव होकर जनसेवा हूँ साड़े तीन वरसों से जब से सिंद्या जी के सयोग से भारतियंता पार्टी ने सरकार बनाई है मुझे अपनी जनसेवा करने में अथाय पीडा का मैसूच हो रही है वो बरदास करना पड़ा सिंद्या जी के साथ आई हुई जितनी टीम है चाहे वो मंत्री हो या उनके सिफासालार हो अखंड रूप से ब्रष्टाचार में डूबे हुए हैं साड़े तीन वरसों में मैंने जनसेवा में जो योजनाए केंद्रो प्रदेश सरकार की थी जिनको मैं अपने अनुभव अपने प्रयास अपनी महनस से ला सकता था मैं संचिप्त मैं ही कहूंगा कि कॉलरस विधान सवा में आज 75 साल में छूटे हुए वो हर काम को अंजाम दिया है मैंने चाहे वो पानी की उजनाए हों नलजली उजनाए हों कॉलेज हों सेंट्रल स्कूल हों बसिस्टेंड हों हाउसिंगोड कॉलोनी हों बजली के स्टेशन हों सडके हों अमरे सरोबर ताला हो, सभी से मैंने अपनी जनम मुमी को सिंचित किया है लेकिन हर काम में, चाहे वो प्रभारी मंत्री हो, चाहे वो बिजली मंत्री हो सभी ने मिलकर के पूरी तागस से मेरे विकासकारियों को रोका है आज भी मेरे बिजली के जो दो सबस्टेशन है अगराका उसको बरत्मान डियेफो ने आदा काम होने के बाद रोक दिया है जिसे प्रवारी मंत्री और संदिया जी के लोग लेकर आए बेड़ोन का बिजली का इस्टेशन आप सबको ग्यात हुआ था कि मुझे भूमी पूजन भी नहीं करने दिया जब मैंने मुकमंत्री जी के प्रवास पर उसका भूमी पूजन कराया एक अपते पहले मैंने जब लोकारपन किया सारे अधिकारियों को फोन करके मना कर दिया ग सालारों मेरे विकास कार को च्छती पहुँचाई है यहां तक कि एक नई दो तू तिन तीन वार इन साले तीन वर्सों में प्रवारी मंत्री है उनके मंत्रियों में मुझ पर फरजी F.I.R कराने की कोशिश की चाहे वो मेडीकल कॉलेज का प्रक्रण हो और चाहे वो अनन का ही प्रक्रण हो तो लगातार मैं अपने सम्मान को कैसे बचा पाया हूँ राम जी की किरपा से मैं बहुत ज्यादा आहत हूँ इन सारी चीजों को समय समय पर मैंने चाहे प्रदेश नित्त तो भाजपा का हो मानने मुकमंत्री सब्राज सिंग जी चोहान हो या जो भी हम नित्त तो कह सकते हैं सबी को साड़े तीन वर्सों में दरजनों बार इस बात को मैंने कहा और यहां तक एक डड़ मैंने पहले शूपरी जिले की कोर कमेटी में संपूर्ण सीस नितत के सामने मैंने केवल इतना निवेदन किया कि मानिये मुक्पंत्री जी साड़े तीन वरसों से मैं अपनी पीला छेतर की जनतागी पीला आपके सामने रख रहा हूं लेकिन आप किस दवाव में हैं मुझसे क्या भूल हुई है पर मुझे लगता है कि साइद मुझसे ये भूल हुई कि मैंने मानिये जवांजिंग पवया जी का काम किया लोकसवा में साइद मुझसे ये भूल हुई कि के पी आदब जी को जिताने में तिल वरावर मेरी सहयोग रहा अगर ये भूल हुई है तो आगे से ये भूल मैं नहीं करूँगा लेकिन खिर्प्या करके जनता के विकास कारियों को मंत्री न रोके मंत्री जी से मेरी पांच मिनिट आपके साथ बैठक करा दे ये साले तीन साल में ने वेदन करता रहा लेकिन मेरे वेस्तम मुक मंत्री जी को मुझे पांच मिनिट का समय देने का प्रवारी मंत्री से चर्चा का नहीं मिला और मुझे मजबूरन और कमेटी की वेटक में सीम हाउस पर एक महीने पहले खड़े होकर जिससे पार्टी साइद अबदरता मानती अगर विधायक अपने मुक मंत्री से बात नहीं कह सकता तो क्या मीडिया के सामने कहेगा जो आज नोबत आई है मैं नहीं चाहता था ये नोबत आई पर मैं जनसेवक हूँ और मैं अपने मुझे नहीं कहना चाहता कि राजनीती से 22 बर्स में मैंने 22 रुपे का लावर्जित नहीं किया किसी भी माध्यम से अपने मेहनत की कमाई से मेरे बेटों के वैपार की मेहनत सी कमाई से मैंने सारे चुनाओ लड़े हैं सारी जन सेवा की है चाहे वो गव सेवा की हम बात करें चाहे मानब सेवा की करें मैंने कॉलरस विदान सवा में अपनी सेवा के सारे प्रत्त करने की कोशिश किये पर जब मुझे लगा कि भारतिय अंता पार्टी में गौलियर चंबल में या गौलियर गुना लोकसवा में भारतिय अंता पार्टी हमारी बात को सुनना नहीं चाहती है वेक्ति विसेश और किसी परिवार के दवाओ में मूल भारतियंता पार्टरी के कार करता को यहां कोई सरण नहीं मिलने वाली है तो मुझे लगा कि मुझे अब निश्चित रूफ से इस परिवार से प्रथक होना चाहिए और इन पीडाओं के कारण मैं आज ये निड़ने ले रहा हूं प्रमुक कारण यही है दूसरा कारण है जैसे मैंने बिदान सवा में शूपरीज लेके दो वर्ष से चल रहे 84 करोण के गोटाले की बात उठाई बिदान सवा प्रिष्ण के माध्यम से तो मेरी साइट पारिटी को ठीक नहीं लगा हो पर मैंने चर्चा की उस चर्चा में केपी सिंग जी भी वो ले कॉंग्रेस के विधायक लेकिन मुझे दुख है कहते हुए उन किसान भाईयों को हुसला और हम्मत देना चाहता हूँ जिनके दद्दस बीसवीत लाक रुपे जमा है जिनके घर में दुर्भाके से किसी के कैंसर है किसी की बच्ची की साधी होना है लगातार तीन साल प्रियास करने के बाद उस वि करीब किसान जिसका दसलाग पाचलाग बीसलाग जमाएं उसको दो दो हजार रुपे एक बार जाने पर मिल रहे हैं तो इस तरह की अंदे की करना जन समश्याओं की सहकार तक उठाला और चाहाएं गउसेवा की बात करें मैंने दो बार विधान सब्स लगाए हैं पिछले एक सालों में के गउमाता को केवल पंद्रा रुपे आप अनुमान देते हो और तीस रुपे मिलता है आपका उत्तर प्रदेश में और प्लावस के राज तांगरे सास्थ राज राजस्तान में भी इससे अधिक मिलता मिलता है तो मैंना विधान सब्स प्रिश्ण के की चंता करने की कोशिश की क्योंकि मेरा विसेथ लगाओ है और इस लगाओ को आप मैसूस कर सकते हैं कि धरमपुरा आधर्स गउसाला में मैं अपने